E 143 भारत में राज्यों की राजनीति। पहला चैप्टर है भारत में राजनीति की राजनीति का विकास। तो पहला जो चैप्टर है पहले से ही क्वेश्चन जो बनेगा कि इसमें जो बेसिक तौर से जो क्वेश्चन है, मैं वो क्वेश्चन आपको बोल देता हूँ। एक कह रहे हैं कि भारत में जो राजनीति रही उसका डेवलपमेंट कैसे रहा, भारत में राजनीति का जो विकास रहा उसका डेवलपमेंट कैसे रहा, राजनीति, राज्य की राजनीति 50 और 60 के दशक में कैसे रही, भारत में जो स्टेट में जो पॉलिटिक्स थी वो 50 और 60 के दशक में कैसी रही, और क्षेत्रीय शक्तियों का उदय कब, क्षेत्रीय शक्तियों का उदय कब होता, 70 के दशक में क्षेत्रीय शक्तियाँ बहुत आती। क्षेत्रीय शक्तियाँ कौन थी, जैसे आप देखोगे कि साउथ में कई सारी शक्तियों का विकास होता है, जैसे ए I D M के जयललिता या करुणानिधि का आपने नाम सुना होगा ना, एम करुणानिधि, यानी कहीं ना कहीं क्षेत्रीय शक्तियों का विकास होता। आप देखोगे बंगाल में भी एक गैर कांग्रेसी सरकार बनती है, यानी 70 के दशक में ये कह सकते हो कि 71 से लेकर के 79 तक इस दशक में क्या होता है कि क्षेत्रीय शक्तियां बहुत ज़्यादा और कई राज्यों में से कांग्रेस की सरकारें जाती हैं और कई राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकार बनती है। ठीक है, कई राज्यों में क्या होता है गैर कांग्रेसी सरकार का भी कहीं ना कहीं गठन होता। तो इस टाइम पर जो पूरी पॉलिटिक्स है, उसके बाद क्या है कि राज्य की राजनीति में 80 के दशक में, 80 के दशक में कैसी पहचान की राजनीति हुई। पहचान की राजनीति समझते हो, जब इस देश में आरक्षण की राजनीति हुई, कमंड मंडल और कमंडल की राजनीति आपने सुना होगा, न्यूज़ चैनल में काफ़ी आपने एक वर्ड सुना होगा, मंडल और कमंडल की राजनीति की चर्चा की जाती है। पहचान की राजनीति का मतलब होता है जब जाति आधारित राजनीति हुई, धर्म आधारित राजनीति हुई और कहीं ना कहीं पहचान और आरक्षण का जब मुद्दा इस देश में बना और आरक्षण आधारित जब इस देश में राजनीति हुई, भूमंडलीकरण का प्रभाव पड़ा, यानी राजनीति पर भूमंडल, यानी 92 के बाद जब वैश्वीकरण होता है उसके बाद भारतीय राजनीति में एक प्रभाव पड़ता है और उस प्रकार किस प्रकार विद्रोह किस प्रकार, यानी कहीं ना कहीं भारत में राजनीति में कई सारी आपने पार्टियां देखी, भारत की राजनीति में कई सारी ऐसी पार्टियां हैं जो आंदोलनों से उभर करके आई हैं। ऐसे भारत में बहुत सारी पार्टियां हैं जो आंदोलन से निकली हुई पार्टियां हैं, जैसे केजरीवाल की अगर प्रेजेंट टाइम में देखोगे तो केजरीवाल की जैसे आंदोलन से निकली हुई पार्टी है। उसी प्रकार से कई सारी असम गण परिषद है, असम में की एक पार्टी है वो भी आंदोलन से निकली हुई पार्टी। बीजेपी आंदोलन से निकली हुई पार्टी नहीं, इस चीज़ को कहीं कहीं आप जरूर ध्यान रखिएगा। कांग्रेस आंदोलन से निकली हुई पार्टी जरूर है, क्योंकि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति और उसके बाद कहीं आंदोलन और कहीं कहीं एक टाइप से कह सकते हो आंदोलन और कहीं कहीं कह सकते हो कि सत्याग्रह और कई प्रकार के मोमेंट के बाद जो कांग्रेस है वो निकली हुई पार्टी है, लेकिन वो आज़ादी के पहले निकली हुई पार्टी। लेकिन कांग्रेस का जो ओरिजिन है वो कहीं कहीं भारत की आज़ादी से पहले उसका ओरिजिन यानी उसकी कहीं कहीं गठन हुआ है। लेकिन अन्य सारी कई सारी पार्टियां जो आंदोलन से निकली हुई पार्टियां हैं उस प्रकार से, यानी कहीं कहीं विद्रोहों का करके और आंदोलन करके लोगों ने जिस प्रकार की पार्टी बनाई और राज्य में राजनीति का जिस प्रकार, यानी जैसे राज्य में राजनीति कैसे पहचान आधारित, आपने सुना होगा ना कि जाति का बहुत ज़्यादा आपने देखा, जैसे अगर हम मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, बिहार में आपने देखा लालू नीतीश हैं, किस टाइप की राजनीति करते हैं, वहाँ पर जो लालू नीतीश की राजनीति धर्म कह सकते हो जाति आधारित राजनीति है। यूपी में मायावती और मुलायम की या अब अखिलेश यादव हों, वो भी कहीं न कहीं जाति आधारित राजनीति। हरियाणा में आओगे तो यहाँ पर चौटाला परिवार रहा, वो भी कह सकते हो कि अगर मैं बोलूँ तो कहीं न कहीं जाति आधारित राजनीति रही। उसी प्रकार से कई सारे सेगमेंट में आप देखोगे कि वहाँ पर एक एक पार्टियाँ जो है एक जाति आधारित राजनीति, पहचान आधारित राजनीति, इसी जाति आधारित राजनीति का। आपने आरक्षण को सपोर्ट में लेकर के बहुत ज़्यादा इस देश में राजनीति, आरक्षण के समर्थन में बहु-, बहुत सारी पार्टियों का गठन हुआ, आरक्षण के बचाने के इशू पर, आरक्षण हो या ना हो इसके पर कई प्रकार की राजनीति। तो कहीं न कहीं जैसे गरीबों पर राजनीति, धर्म आधारित राजनीति अगर देखोगे, जब नब्बे का दौर और मंदिर, मंदिर आंदोलन जब आपने सुना होगा ना, अ, ना, नाइन्टी में, नाइन्टी टू में, अ, जब बाबरी विध्वंस हुआ था, उस टाइम पर क्या हुआ, राम मंदिर का एक मोमेंट चलता है, तब बीजेपी का ओरिजिन हुआ और बीजेपी एक टाइप से कह सकते हो कि बड़े बहुमत से उभर के आती है। देखो बीजेपी का गठन हुआ अस्सी में गठन होता है और बयासी में पहला लोकसभा, अस्सी, अस्सी में, अ, अस्सी, क्योंकि बीजेपी का अस्सी में गठन हुआ और कहीं कहीं उन्होंने लोकसभा इलेक्शन लड़ा और लोकसभा में दो सीटें आई। लेकिन उनकी जब शुरुआत हुई, आपने सुना कि एक रथ यात्रा सुनी, आडवाणी जी ने रथ यात्रा निकाली थी, वो दंगा वंगा हो गया था, आपने सुना। उस टाइम, उस टाइम पर जब नाइन्टी के दशक की जो राजनीति रही इस देश में, कैसी राजनीति रही, वो पूरी की पूरी पॉलिटिक्स की क्या थी, धर्म आधारित और कहीं कहीं मंडल और कमंडल की राजनीति रही। उससे पहले राजीव गांधी की सरकार रही, उसमें देखोगे तो उस टाइम पर क्या पॉलिटिक्स है, पूरी कह सकते हो कि आरक्षण, अ, समर्थन। बीच में एक सरकार आपने बीपी सिंह की सरकार थी, ठीक है, इस देश में, अ, अ, प्रधानमंत्री कौन बना, विश्वनाथ प्रताप सिंह, जिसे आप बीपी सिंह के नाम से जान। उनकी जब राजनीति, तो उन्होंने एक, अ, बिल लेकर के आए थे, आरक्षण का लेकर के आए थे, तो आरक्षण पर भी बहुत ज़्यादा इस देश में राजनीति। तो भारतीय अ, अ, जो, अ, राज्य हैं या कह सकते हैं कि इंडिया में जो पूरी पॉलिटिक्स रही वह किस प्रकार उतार चढ़ाव के साथ इस देश में राजनीति होती रही, तो कहीं न कहीं उन सारे सेगमेंटों को कहीं न कहीं यहाँ पर कवर किया जाएगा। तो अब मैं, अ, शुरू से हम देखते हैं चीज़ों को। देखो पहला जो हेडिंग है 1.2, ठीक है, आप बुक में ओपन कर लीजिएगा 1.2, ठीक है। तो 1.2 का मैं आपको बताता हूँ उसमें क्या रहा, ध्यान से सुनिएगा, आपको बेसिक सारी चीज़ें समझ में आएंगी और कहीं ना कहीं मैं जहाँ जहाँ पर मिलेगा वहाँ पर डिस्क्राइब करता चलूँगा, ठीक है, डिटेलिंग में, ठीक है। देखिए भारत में राज्य की राजनीति में कई पड़ावों से गुजरे, यानी भारत में जो राजनीति रही राज्यों की वो कई पड़ावों से, यानी कई पड़ाव उसमें कहीं ना कहीं हमें देखने को मिले, ठीक है।
हेलो।
तो उसमें कई सारे पड़ाव आते रहे। स्वतंत्रता पश्चात लगभग दो दशकों में
सर आप कहाँ सर?
हेलो बोलिए।
सर आप किस आरसी से हैं, रीजनल सेंटर से?
अरे आपको क्लास में आते हो कि मेरे से डेली आरसी पूछने आते हो?
नहीं नहीं, आपसे नहीं पूछे, क्लास में आते हैं सर।
तो आप क्लास कर लीजिए, बाद में पूछ लेना, ठीक है। आप शायद एक दिन आए थे, एक दिन बताया तो था।
ठीक ठीक सर।
जी जी जी।
हाँ, तो डेली बदल थोड़ी जाएंगे, घर तो वही रहता भाई, घर बदल थोड़ी जाता है।
जी जी।
हाँ देखिए, देखो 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 ध्यान से सुनना, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जहाँ जहाँ पर मिलेगा वहाँ पर मैं आपको बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब करके बता दूंगा और कहीं के थोड़ा समझने की कोशिश करना, ठीक है। देखो भारत में जो राजनीति रही राज्यों की, और ये पूरी जो बुक चलेगी, ध्यान सुनना, ये पूरी बुक जो चलेगी ना, हम कहीं ना कहीं इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा नहीं देखेंगे, इंडियन पॉलिटिक्स नहीं देखेंगे ऊपरी तरह जैसे हम आपने जैसे अन्य बुकों में हमने देखा कि वहाँ पर, यहाँ पर हम स्टेटों में चलेंगे, राज्यों में चलेंगे और राज्यों में राजनीति कैसे, राज्यों का मतलब ये समझ लो जैसे बिहार है, यूपी है, बंगाल है, उड़ीसा है, साउथ के हमारे कई सारे राज्य हैं, उन राज्यों में राजनीति कैसे रही, उन राज्यों में राजनीति कैसे रही और देश में कौन से मुद्दे हावी रहे जिनसे कहीं न कहीं पोलिंग पा-, रूलिंग पार्टी आई, सत्ता में पार्टियाँ आई और सत्ता में पार्टियाँ कहीं न कहीं सत्ता से बेदखल भी होती रही हैं। तो कैसा रहा भारत में जो राज्य की राजनीति रही वो कई पड़ाव से गुजरी है। Six point one point two है, ठीक है, वन पॉइंट टू में आपको मिलेगा। स्वतंत्रता पश्चात लगभग दो दशकों में राज्य की राजनीति में केंद्र के प्रभाव में अंकुरित है, यानी शुरू में जब आज़ादी मिली और देश आज़ाद हुआ तो दो दशक यानी बीस सालों तक अगर हम कह सकते हैं कि केंद्र में कहीं न कहीं राजनीति का कहीं न कहीं प्रभाव मिला, जिसमें भारत में राष्ट्र राज्य का निर्माण की अनुशंसा पर ध्यान, यानी शुरू में जो भारत में राजनीति रही वो कहीं न कहीं राष्ट्र राज्य यानी कहीं न कहीं शुरू में जो कांग्रेस पार्टी थी वो कहीं न कहीं उन्होंने देश पर चीज़ों पर ध्यान दिया, या कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा मुद्दे हावी नहीं। आप, आप जब अगर देखोगे कि अगर हम अगर आप देखोगे कि पचास और साठ के दशक में राजनीति करें, उस टाइम पर क्या भारत में जाति आधारित राजनीति नहीं रही, धर्म आधारित राजनीति नहीं, उस टाइम क्या था, इंडिया फर्स्ट था, यानी कहीं हमारा देश आज़ाद हुआ था और कहीं कहीं आप उस टाइम देखा होगा कि हमारे देश में पंचवर्षीय कई प्रकार की योजनाएं होती। पंचवर्षीय योजना के द्वारा जैसे हम कहीं कहीं गेहूं में, चावल में और कई सारे खाद्यान्नों की देश में बहुत ज़्यादा अकाल था, क्योंकि जब हमारा देश आज़ाद हुआ था ना तो हमारे पास बहुत सारी चीज़ों की क्या थी, कमियाँ थी। उन कमियों को कहीं ना कहीं दूर करने के लिए कह सकते हैं कांग्रेस समर्थित जो कांग्रेस की जो सरकार है उन्होंने कई प्रकार के काम किए। शुरू में जब आप इंडियन पॉलिटिक्स को रीड करोगे ना तो कह सकते हो कि उसमें धर्म आधारित और जाति आधारित राजनीति कभी नहीं, लेकिन क्या होता, दो दशकों तक हमने सिर्फ राष्ट्र राज पर यानी अपने देश पर ध्यान दिया और कहीं ना कहीं इन पर काम किया। इस अवधि में विकास के नेहरूवादी आदर्श और कांग्रेस के एक दलीय प्रभुत्व ने ही भारत की राजनीति को अभिव्यक्ति प्रदान की, यानी इस टाइम क्या नेहरूवादी राजनीति रही। अगर हम कहें कि पचास और साठ के दशक में क्या रहा कि नेहरूवादी राजनीति रही और पूरे देश में कहीं ना कहीं एक ही पार्टी सत्ता में बनी हुई थी, वो कौन सी थी, कांग्रेस पार्टी ही बनी रही। एक पार्टी ही सत्ता में बनी रही, वो कौन सी थी, कांग्रेस पार्टी ही क्या रही, सत्ता में बनी रही, मेजोरिटी में रही, ठीक है। तो कहीं ना कहीं राज, राज्य राजनीति में मुख्य रूप से राष्ट्रीय राजनीति को ही कहीं ना कहीं प्रतिरूप रहा, यानी राज्य की राज, देखो जो कांग्रेस पार्टी थी ना 50 और 60 के दशक में, वो तो केंद्र में रही, ठीक है। राज्यों में भी यानी हमारी स्टेटों में जो सरकारें थी वो भी कहीं ना कहीं कांग्रेस की ही सरकारें रहीं। क्या थी कि कहीं ना कहीं वो भी कांग्रेस की ही सरकारें यहाँ पर केंद्रित थी। केंद्र सरकार भारतीय राजनीति व्यवस्था में एक प्रतिभाशाली सरकार स्थित रखती थी, जिसमें एक राज्य राजनीति को दूसरा स्थान प्राप्त, यानी कहीं ना कहीं एक क्या कहे दूसरी लाइन में, यानी क्या था, केंद्र सरकार में जो पार्टी रहती थी, जो केंद्र में सरकार रहती थी, वो कहीं ना कहीं राज्य की सरकारों को कहीं ना कहीं स्थिर करने का काम करती थी। यानी जब केंद्र में कांग्रेस की सरकारें रहती थी और राज्य में भी कांग्रेस की सरकारें रहती थी, तो जो सरकार थी वो क्या थी, स्थिर थी, यानी पाँच साल तक वो चलती थी, यानी कहीं ना कहीं स्थिरता बनी रही। कह सकते हैं कि शुरू के दो सालों में, हम शुरू में 20 साल को लेकर रहे हैं, 50 और 60 का दशक दे रहे हैं, पचास और 60 के दशक में क्या रहा कि भारत की राजनीति में क्या रहा, स्थिरता बनी रही। केंद्र में कांग्रेस की सरकार बनी रही, कह सकते हैं कि पॉइंट नंबर वन, केंद्र में कांग्रेस की सरकार बनी रही, राज्यों में ही भी कांग्रेस की ही कहीं कहीं सरकारें रही, राज्यों में भी कांग्रेस की सरकारें ही रहती थी, केंद्र और राज्य में एक ही सरकार थी और कहीं कहीं स्थिर सरकारें हमें कहीं कहीं देखने को मिला। और उस दशक में पचास और साठ के दशक में कांग्रेस का हमें वर्चस्व हमें कहीं कहीं देखने को मिला, जिसमें केंद्र केंद्र के दिशा निर्देश पर राज्य सरकारों ने अनेक कदम उठाए ताकि राष्ट्र निर्माण की दिशा में योगदान मिले। यानी कहीं कहीं जैसे केंद्र सरकार निर्देश देती थी, केंद्र के, जी बोलिए,
हेलो सर। सर ये पॉलिटिकल ऑनर्स की क्लास है।
पॉलिटिकल ओनर्स की नहीं है, बट थर्ड ईयर की एक क्लास है, राज्य की राजनीति, ठीक है, state politics in india.
को, कोई नहीं सर, मैं फर्स्ट ईयर का था।
अच्छा कोई बात नहीं, बने रहिए, कोई बात नहीं, सुन लीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक है। देखो राज्य की राजनीति में अगर हम देखेंगे, देखो क्या था शुरू में, अगर हम 20 साल को देखोगे, अगर इंडिया के 20 साल को देखोगे, 50 और 60 के दशक दें, 50 और 60 के दशक में क्या रहा कि केंद्र में कांग्रेस की सरकारें रही, ठीक है, केंद्र में क्या था, कांग्रेस की सरकारें थी और राज्य में भी कांग्रेस की ही सरकारें रहीं। तो कहीं न कहीं केंद्र जो दिशा निर्देश देता था वही राज्य की सरकारें करती थी, क्योंकि कहीं न कहीं केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार थी, राज्य में। यानी हम क्या देख रहे हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ, उसकी आज़ादी के बाद 20 सालों तक कहीं न कहीं केंद्र में हमेशा कांग्रेस की ही सरकार बनी रही, राज्यों में कांग्रेस की सरकार, यानी कहीं न कहीं राज्यों में जो डेवलपमेंट हो रहे थे वो कहीं न कहीं केंद्र सरकार के दिशा निर्देश पर ही राज्य सरकारें उनको कहीं न कहीं करना। जैसे पहला सुधार हुआ, अगर हम बोलेंगे कि 50 और 60 के दशक में बड़े सुधार को, एक बड़ा सुधार है लैंड रिफॉर्म, ठीक है, हिंदी में बोलेंगे भूमि सुधार। और भूमि सुधार में उस टाइम पता क्या हो रहा था, इन्हीं की चकबंदी हो रही थी और कहीं की चकबंदी, अब जैसे कि जैसे आज भूमि सुधार में कई सारी चीज़ें ऐड होती, ठीक है, तो उन भूमि सुधारों में एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, उस टाइम पर जितने भी भूमि सुधार हुए थे, ठीक है, तो भूमि, भूमि सुधारों में क्या हो रहा था, जैसे भूमि सुधार हुआ, भूमि सुधार में क्या कर रहे थे, जिन लोगों के पास ज़्यादा ज़मीनें थी उनसे क्या कर रही थी सरकार, ज़मीनें लेती थी। क्या करती थी, मान लो क्या होता, जब भारत आज़ाद हुआ, ध्यान सुना, जब भारत आज़ाद हुआ ना उस टाइम पर क्या था, सरकार के पास तो ज़्यादा एक तो आपने सुना होगा कि जब अंग्रेज गए थे उन्होंने क्या जमींदारी प्रथा भी आपने सुना कि जमींदारी प्रथा थी, बड़े-बड़े जमींदार होते थे, उनके पास बहुत सारी ज़मीनें हुआ करती थी। लेकिन दिक्कत कब आती थी, क्योंकि जब भारत आज़ाद हुआ, ठीक है, जब भारत आज़ाद हुआ उसकी आज़ादी में बूढ़ों ने, बच्चों ने, बुजुर्गों ने, आदिवासी ने, सभी ने कहीं कहीं अपना योगदान दिया, क्योंकि कहीं कहीं सरकारों का एक बेसिक मुद्दा हुआ बना हुआ था, क्योंकि जो ज़मीन है वो हर वर्ग को मिले। जैसे शेड्यूल कास्ट का व्यक्ति था, शेड्यूल ट्राइब के व्यक्ति, उन लोगों के पास ज़मीन नहीं थी, तो कहीं कहीं जब तक भूमि सुधार नहीं होगा, एक तो दिक्कत ये एक और आ रही थी भूमि सुधार को, कहीं कहीं भूमि सुधार का टॉपिक आया तो मैं शायद आपको थोड़ा ज़्यादा डिस्क्राइब करके बता दूं भूमि सुधार, क्योंकि भूमि सुधार में एक दिक्कत ये आ रही थी। आपने सुना होगा कि जो हमारा, अ, पहले जो, अ, अ, जो फंडामेंटल राइट्स थे, सात फंडामेंटल राइट्स थे, उसमें क्या था, संपत्ति का अधिकार भी क्या था, फंडामेंटल राइट्स में था। और कहीं कहीं सरकारें ना किसी की संपत्ति को ले नहीं पाती थी, यानी कहीं कहीं उनकी सम-, जिसके पास ज़्यादा संपत्ति है उसको ले नहीं सकती थी। अगर सरकार किसी की संपत्ति को लेने को जाती थी वो तुरंत जाके सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर देता था कि कोई कहीं कहीं संपत्ति का अधिकार जो क्या किस प्रकार का बना था, क्या था, एक प्रकार से फंडामेंटल राइट था, यानी कहीं कहीं वो मौलिक अधिकार था। और मौलिक अधिकारों के लिए हर कोई व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में जा करके याचिका डाल सकता था। तो कहीं कहीं ये दिक्कत आती थी। और बाद में सुना होगा कि भारत में जो आप जब पढ़ोगे ना, भारत में संविधान में पहला संशोधन कौन हुआ, तो भूमि सुधारों को लेकर के हुआ, क्योंकि पंडित नेहरू की सरकार बनी और राज्यों में हर जगह सरकार बनी, और सरकारें क्या कह करके आती थी, जो लोग दलित हैं, वंचित हैं, उत्पीड़ित हैं, उन लोगों को हम आवास दिलाएंगे, घर दिलाएंगे, मकान दिलाएंगे, जमीन। एक वर्ड आया है पट्टा बहुत होता है, आपने सुना होगा पट्टे पर जमीन दी, यानी सरकार जो होती है वो आम लोगों को जमीन देती है रहने के लिए। तो कहीं कहीं जमीनें किसके पास थी, जमीन तो जमींदारों के पास बनी हुई थी, लेकिन जो जमींदार, जो जमीनें जमींदारों के पास बनी हुई थी उन जमीनों को कहीं कहीं कोई लोन ले नहीं सकता, क्योंकि कहीं कहीं संपत्ति का अधिकार था। इस चक्कर में इस देश में सुनोगे बहुत प्रकार के, अगर मैं बोलूँ तो कई प्रकार के, अगर देखोगे कई प्रकार के बड़े बड़े इस देश में मुकदमे हुए, जिसमें आपने केशवानंद भारती का केस है, बहुत सारे ऐसे केस होते हैं। केशवानंद भारती का केस जाकर के यूट्यूब में आप अगर सर्च करोगे केशवानंद भारती केस, तो आपको पता चलेगा केशवानंद भारती। भारत का जो पहला संविधान संशोधन हुआ वो पहला क-, किस भूमि सुधार की वजह से होता संविधान में पहला संशोधन, क्योंकि कहीं न कहीं आप सुना होगा जब कोई सरकार आती है ना तो कहती है हम सबको चीज़ें देंगे, क्योंकि देखो जो जमीनें थी, जो जमीनें थी किसके पास थी? जमींदारों के पास थी। जो गरीब व्यक्ति था उसके पास तो नहीं थे, आदिवासी लोगों के पास। तो उन लोगों को ज़मीन कहाँ से मिलेगी? जब तक आप ज़मींदार से ज़मीन हड़प लोगे नहीं तो दूसरों को ज़मीन आप कैसे दे पाओगे? इसलिए क्या होता कि पहला भूमि सुधारों को लेकर कहीं कहीं संविधान संशोधन होता और कहीं कहीं देखो जो सरकारें बड़े रूप में काम, जैसे राज्यों, राज्य की सरकारों ने क्या काम किया, भूमि सुधार किए, ठीक है, सामुदायिक विकास कार्यक्रमों में काम किया। केंद्र और केंद्र में और बहुत से राज्यों में सत्ता पार्टी कांग्रेस के पास थी। राज्यों में सांप्रदायिक हितों का प्रतिनिधित्व करती कांग्रेस के भीतर में विभिन्न स्वार्थी गुट राष्ट्रीय स्तर पर स्वार्थ दल नेतृत्व कर रहे उपंग थे। यानी कहीं कहीं क्या था, एक कह सकते हो कि 50 और 60 के दशक में भूमि सुधार हुए और सामुदायिक हितों के कहीं कहीं काम हो रहे थे। कांग्रेस जो थी कई सारे केंद्र में बनी हुई थी और कई सारे राज्यों में भी कांग्रेस की सरकारें थी, लेकिन कहीं कहीं जो सांप्रदायिक हित वाले थे, कुछ लोग कहकर सांप्रदायिक हितों को भी कहीं कहीं बढ़ावा दे रहे थे। और कांग्रेस के अंदर ही कांग्रेस, ध्यान सुना, कांग्रेस के अंदर ही 50 नहीं बल्कि लिखना 60 के दशक में ही कि कांग्रेस के भीतर में ही कहीं कहीं कुछ ऐसे लोग होते जो अपने स्वार्थ के लिए पार्टी में बने और कहीं कहीं कांग्रेस को अंदर से क्या कर रहे थे, खोखला कर रहे थे। आपने सुना होगा कि 67 में कांग्रेस दो फाड़ हो गई थी। आपने कांग्रेस आई, आपने एक नाम सुना कांग्रेस, यानी कांग्रेस दिया दो पार्टियों में बढ़ गई थी, एक कांग्रेस इंदिरा बन गई थी, एक दूसरी कांग्रेस बन गई थी। बाद में वही जो कांग्रेस इंदिरा वही आप इंडियन नेशनल कांग्रेस के नाम से जानी जाती। यानी कांग्रेस में भी धीरे धीरे क्या था कि उसमें भी नेताओं में क्या बहुत ज़्यादा मतभेद हो रहे थे और कहीं सांप्रदायिकता को धीरे धीरे क्या हो रहा था, इस देश में बढ़ावा मिलने लगे। हम कह सकते हैं कि पचास और साठ के दशक में केंद्र में और राज्यों में कांग्रेस की सरकारें, लेकिन कांग्रेस में कुछ ऐसे नेता बने हुए थे, कुछ ऐसे नेता थे या कुछ ऐसे लीडर थे जो कहीं न कहीं सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रहे थे। कुछ ऐसे नेता थे या कुछ ऐसे लीडर थे जो कहीं न कहीं क्या कर रहे थे, सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रहे थे और कहीं कहीं सांप्रदायिक जो शक्तियाँ थी वो कह सकते हैं कहीं न कहीं क्या थी, बढ़ रही थी, सांप्रदायिक शक्तियाँ बढ़ रही थी। आगे देखिए, यह तथ्य है कि केंद्र में अनेक राज्यों में प्रबल दल का ही बोलबाला था, ने इसके मन में बैठा दिया कि राज्य और केंद्र में राजनीति के सर्वमान प्रतिमा। देखो केंद्र और राज्यों में कहीं कहीं कांग्रेस सरकार सरकारें ही बनी हुई थी और कहीं कहीं कांग्रेस का एक प्रकार का दबदबा बना हुआ था। राज्यपाल केंद्र के अनुरूप सरकारों की यथा नियुक्ति के अनुरूप कुछ को छोड़ करके निर्णायक में रहते थे। यानी कहीं कहीं जो राज्यपाल थे वो भी कहीं, यहाँ पर राज्यपाल का इसलिए जिक्र किया, कुछ सरकारों, आप सुनो, आप जब इंडियन पॉलिटिक्स को बहुत ज़्यादा रीड करोगे ना, ये क्या होता, राज्यपाल का कई बार दुरुपयोग भी करते थे। पचास और साठ के दशक में कांग्रेस की सरकारें जो होती थी, और राज्य में अगर किसी दूसरी पार्टी की सरकार होती थी ना, तो उन सरकारों पर गलत आरोप लगा करके, कई बार झूठे आरोप लगा करके उन सरकारों को गिराने का काम किया कांग्रेस पार्टी ने। तो कहीं कहीं राज्यपाल की मदद के द्वारा, क्योंकि केंद्र में जिसकी सरकार रहती थी वही राज्यपाल को नियुक्त करता था, तो कहीं कहीं राज्य में संवैधानिक काम सही नहीं हो रहा, इस आरो, ऐसे प्रकार के आरोप लगा करके वहाँ की सरकारों को गिराने का काम किया कांग्रेस पार्टी कहीं कहीं, यानी कहीं कहीं राज्यपालों की मदद से कुछ को छड़के कहीं कहीं निर्वाचित, यानी कहीं कहीं जो राज्यपाल की भूमिका रही पचास और साठ के दशक में राज्यपाल की जो भूमिका थी वो कहीं कहीं एक दो राज्यपालों को अगर छोड़ दें तो संदेह स्पष्ट बनी, यानी राज्यपाल कहीं कहीं केंद्र सरकार के अनुरूप ही या उनके अंडर में ही कहीं कहीं काम कर रहे थे या उनके दिशा निर्देश में ही काम, निसंदेह यह एक प्रभावी प्रतिमान था। परंतु इसके साथ ही परंतु इसके साथ ही राज्यीय राजनीति के भीतर एक समय में असम्मत प्रतिमान सामने उभर करें, यानी धीरे धीरे कहीं कहीं उनके प्रतिमान, यानी देखो जो कांग्रेस पार्टी बनी थी को अब धीरे धीरे क्या होता था, राज्यों में अन्य प्रकार की पार्टियों का भी क्या होता था, ओरिजिन होता, अन्य प्रकार की जो पार्टियां थी वो भी कहीं कहीं क्या उभर करके हमारी सामने कहीं कहीं आ रही थी। अन्य अन्य जो पार्टियां थी, यानी जो हमारी जो अन्य पार्टियां थी वो भी कहीं कहीं अब उभर करके सामने, परंतु इसके साथ ही राज्य की राजनीति, इस घटनाक्रम में राज, राज, राजनीति में प्रमुख प्रतिमान चुनौती, कांग्रेस की प्रमुख स्थिति और राज्य राजनीति में गौण तथा द्वितीय थी। धीरे धीरे क्या होता है, कई सारे राज्यों में कांग्रेस की सरकारें थी धीरे धीरे हटती हुई। देखो शुरू में क्या था कि सारे राज्यों में कांग्रेस सरकारें नहीं, धीरे धीरे क्या होता कि धीरे जैसे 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 टाइम बढ़ता, जैसे जैसे साठ का दशक आता, कई सारे राज्यों में से कांग्रेस की सरकार क्या होती वहाँ से चली जाती है और वहाँ पर क्या कह सकते हैं कांग्रेस की जो स्थिति द्वितीय बन जाती है, सेकंड पोजीशन की बनी। स्वतंत्रता प्राप्ति के कुछ ही वर्षों के भीतर ही पूर्व उत्तर पूर्वी भारत में नागा और मिजो विद्रोह, यानी नागालैंड और मिजोरम में एक प्रकार से क्या होता है, विद्रोह हो जाता है। ठीक, क्या होता नागालैंड और मिजोरम में अगर हम बोलें तो नागालैंड और मिजोरम में क्या होता है, एक प्रकार का विद्रोह होता है। जम्मू कश्मीर में जनमत मोर्चा आंदोलन सुनो, आपने एक शब्द सुना होगा, जम्मू कश्मीर में भी हम जनमत संग्रह करवाएंगे, तमाम तरह के, यानी जम्मू कश्मीर कह सकते हैं और कहीं कहीं नागालैंड और मिजोरम में भी कहीं कहीं विद्रोह दमन होते हैं। दक्षिण भारत में राज्यों में, दक्षिण भारत के जो राज्य थे उनमें भी राज्यों में कहीं कहीं पुनर्गठन की मांग उठी और कहीं कहीं आपने सुना 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग की गठन किया, यानी कहीं कहीं इस टाइम पर ये जो मुद्दे थे वो कहीं कहीं राज्य की राजनीति में 50 और 60 के दशक में कहें तो बहुत ज़्यादा हावी बने रहे। ठीक है, राज्यों के पुनर्गठन की मांग उठी। यहाँ तक कि कांग्रेस की विभिन्न वैचारिक धारणा रखने वाले राज्यों में भी इस राजनीति ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ध्यान सुनना, बिहार, उत्तर प्रदेश, केरला और बंगाल में समाजवादियों व वामपंथियों ने मिलकर उत्तर भारतीय राज्यों में जनसंघ और पंजाब में अकाली दल के लोगों ने कांग्रेस के खिलाफ विभिन्न मुद्दों पर संगठित, यानी कह सकते हो कि एक प्रकार से पंजाब में अकाली दल का कहीं कहीं ओरिजिन हुआ और कह सकते हैं कि बिहार, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में समाजवादी इन राज्यों में और पश्चिम बंगाल में वामपंथी वामपंथी सरकार ने कहीं न कहीं कांग्रेस के खिलाफ, कांग्रेस पार्टी के खिलाफ एक प्रकार की उन्होंने लहर बनाई और एक प्रकार के लोगों को लामबंद करने का काम किया। यानी कांग्रेस के खिलाफ कहीं न कहीं एक प्रकार से लोगों में गुस्सा था और कहीं न कहीं कह सकते हो कि समाजवादियों और वामपंथियों ने कहीं न कहीं एक प्रकार से अपनी पैठ बना रहे थे। धीरे धीरे क्या हो रहा था, राज्य की राजनीति में, राज्य की रा-, राज्यों की राजनीति में धीरे धीरे जो कांग्रेस का वर्चस्व था धीरे धीरे कम हो रहा था और कहीं न कहीं यहाँ पर समाजवादी, वामपंथी और पंजाब में अकाली दल जो पार्टियां थी वो कहीं न कहीं अपनी भूमि तलाश रही थी और कहीं न कहीं वह अपनी जमीन मजबूत कर रही थी और कहीं न कहीं राज्य की राजनीति में कह सकते हो यानी राज्यों की, राज, राज्यों में कहीं न कहीं कांग्रेस की जो जमीन थी वो धीरे धीरे क्या हो रही थी भाई, खसक रही थी। खसकना का मतलब ढीली हो रही थी, या कह सकते हो उनका जो, जो वर्चस्व था धीरे धीरे फीका पड़ रहा था या कमजोर हो रहा था। इस घटनाक्रम में राज्य राजनीति के ऐसे प्रतिमान हुए कि तान छोड़ी की जो निकट भविष्य में भारत में उदय होने लगे। महाराष्ट्र व उत्तर प्रदेश में आरपीआई के नेतृत्व में दलित आंदोलन और कहीं कहीं आप सुना होगा भारत में दलित आंदोलन भी शुरुआत होता। इस चौरा धीरे धीरे का आरपीआई के नेतृत्व में, आरपीआई एक गठन था, संगठन था, उसके नेतृत्व में कहीं कहीं महाराष्ट्र और कहाँ पर महाराष्ट्र और यूपी में दलित आंदोलन भी कहीं कहीं शुरुआत होते हैं। दलित आंदोलन शुरुआत हुए और धीरे धीरे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, देखो भारत में जनसंघ, जनसंघ जो, जो जनसंघ था ना वही आगे चल करके भारतीय जनता पार्टी में कन्वर्ट। उन्नीस सौ बावन में एक पार्टी बनती जिसका नाम है जनसंघ और 1980 के दशक में एक पार्टी बनती जिसका नाम है भारतीय जनता पार्टी। जनसंघ ही क्या होती है, भारतीय जनता पार्टी में कन्वर्ट हो जाती है, उसका बदलाव होना। क्या थी पहले जनसंघ थी, यानी जनसंघ, ध्यान सुना, जनसंघ और जनसंघ और स्वयंसेवक संघ व उनके अनेक संपूर्ण दलों ने गौ रक्षा आंदोलन, हिंदी प्रसार भारती समाजवादी आंदोलन तथा तमिलनाडु में हिंदी भाषा थोपे जाने का विरोध हुआ। यह कह सकते हैं कि उन्नीस यानी पचास और साठ के दशक में हुआ कि कह सकते हैं जनसंघ और कह सकते हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के द्वारा कहीं न कहीं गौ रक्षा आंदोलन हुआ और हिंदी भाषा के लिए प्रसार की लान, लेकिन दक्षिण भारत में हिंदी का थोपे जाने का कहीं न कहीं उसके विरोध में एक आंदोलन कहीं न कहीं खड़ा हो उठता है। पचास और साठ के दशक में राजनीति में एक मुद्दा यह है कि देखो जैसे एक तो गौ रक्षा आंदोलन होता है, गौ रक्षा आंदोलन कौन चलाता है, जनसंघ, जो बीजेपी का पहला नाम है, बीजेपी उससे पहले जनसंघ थी, उन्नीस सौ बावन में जनसंघ बना, ठीक है, 1952 में जनसंघ बनता है, ठीक है, नाइनटीन एट्टी में बीजेपी बनती, भारतीय जनता पार्टी, ठीक है। तो क्या था जनसंघ और जो आरएसएस है, ठीक है, यही है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, ठीक है। आरएसएस जो है आरएसएस के द्वारा और बीजेपी यानी जनसंघ लिखना, बीजेपी मत लिखना, जनसंघ के द्वारा क्या हो जाता है कि कहीं कहीं गौरक्षा आंदोलन शुरुआत होते और हिंदी को बढ़ाने के लिए इन्होंने आंदोलन। लेकिन क्या होता है दक्षिण भारत में तमिलनाडु एक पहला स्टेट था, तमिलनाडु में क्या होता है हिंदी का बहुत ज़्यादा विरोध होता, क्योंकि तमिलनाडु में कई सारे आंदोलन खड़े उठते हैं कि कहते हैं कि उन पर क्या हिंदी भाषा को थोपा जा रहा है, इसके कई खिलाफ कहीं कहीं आंदोलन। भारत में मद्रास तमिलनाडु के संधि विच्छेद हेतु राज्य की मांग बढ़ती और नई मांग हुई। कांग्रेस के आधिपत्य वाले गुजरात व राजस्थान में स्वतंत्रता रूढ़िवादी पार्टियों ने चुनौती पेश, यानी कांग्रेस का जहां पर आधिपत्य था, कौन राज्य थे, गुजरात और राजस्थान में, गुजरात और राजस्थान में रूढ़िवादी पार्टियां, यानी राज गुजरात और राजस्थान में वहां पर कांग्रेस पार्टी को कई सारी पार्टियों ने कड़ी चुनौती पेश की। इस घटनाक्रम के दौरान ही 1950 के दशक में सर्वाधिक खतरनाक दशक पुकारने के लिए प्रेरित किया, यानी पचास के 1950 के दशक को सर्वाधिक खतरनाक दशक पुकारने के लिए कहीं कहीं प्रेरित किया। राज्यीय राजनीति में प्रभावी प्रतिमान को कांग्रेस के भीतर एक चुनौती पेश, यानी कहीं कहीं अब धीरे धीरे क्या होता कि अनेक राज्यों में, ध्यान सुना, अब धीरे धीरे क्या हुआ अनेक राज्यों में कांग्रेस के कहीं कहीं कड़ी चुनौती पेश, क्योंकि जब भारत आज़ाद होता है कहीं कहीं कांग्रेस का एक प्रकार सा पीक टाइम था। धीरे धीरे अब क्या होता कांग्रेस अपने कह सकते हो कि कहीं कहीं उथीड़ा उसकी जो पीक था वो कहीं कहीं उतरता है और कहीं कहीं अब वहाँ पर अन्य पोलिंग पार्टियाँ, अन्य पार्टियाँ जो थी उनका भी कहीं कहीं एक प्रकार से जगह बन। कांग्रेस के भीतर स्वार्थी गुटों के नेतागण अपने अपने सामाजिक आधार तैयार करने में पीछे नहीं रहे, यानी कहीं कहीं कांग्रेस में भी, कांग्रेस के अंदर खाने में भी जो नेतागण थे वो भी कहीं कहीं क्या कर रहे थे, अपनी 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 पैठ बनाने के लिए कहीं कहीं अपने अपने लोगों को बढ़ा, यानी कांग्रेस के अंदर ही कह सकते हैं कि कहीं कहीं कई प्रकार के मतभेद बने होते। क्या बोलोगे कि कांग्रेस के अंदर ही, कांग्रेस के अंदर ही कह सकते हैं कि कई प्रकार के मतभेद बने होते हैं। कांग्रेस के अंदर ही क्या हुआ था, कई प्रकार के मतभेद बने होते और कहीं कहीं कांग्रेस पार्टी को जो अंदर अंदर से क्या कर रहे थे, कमजोर कर रहे थे। ठीक है, कांग्रेस के सदस्य रहते हुए भी उन्होंने अपने अपने राज्यों में अपने स्वयं के आधारों को मजबूत किया। यानी कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी में ऐसे कई सारे नेता थे जो अपना स्वतंत्र आधार, ध्यान सुना, जो अपना स्वतंत्र आधार कहीं न कहीं मजबूत करने में लगे हुए थे। इसमें कुछ नेताओं का नाम है जैसे चौधरी चरण सिंह, अन्य कांग्रेसी नेताओं के बीच गुटबाजी की लड़ाई का परिणाम हुआ। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का विभाजन हुआ और उत्तर भारतीय राज्यों में राजनीति में एक सशक्त क्षेत्रीय ग्राम्य दल का उदय, यानी ग्राम्य दल किसकी पार्टी बनी, चौधरी चरण सिंह ने बनाया था ग्राम्य दल। देखो क्या होता, चौधरी चरण सिंह जैसे ऐसे कई सारे, एक आ, मैं आपको नाम बता देता हूँ, जैसे एक आ, आपने सुना होगा कि कई सारे ऐसे नेता थे। देखो कांग्रेस पार्टी में कई सारे ऐसे नेता थे जिन्होंने अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाने का काम किया, ठीक है। देखो जब देश आज़ाद हुआ, कई कांग्रेस पार्टी हर राज्य में थी, जैसे चौधरी चरण सिंह हैं, कई सारे ऐसे नेता थे जिन्होंने कहीं कहीं अपना स्वतंत्र आधार बनाने का काम किया, ठीक है। कई सारे ऐसे नेता रहे जिन्होंने अपना स्वतंत्र आधार बनाने का कहीं न कहीं काम किया, ठीक है। तो कई सारे ऐसे नेता थे जिन्होंने अपना स्वतंत्र आधार बनाते थे ताकि कहीं न कहीं वह अपनी चुनौती पेश कर सकें। जैसे चौधरी चरण सिंह का नाम सुना होगा, ये जो कहीं न कहीं आप अगर यूपी से आते हुए और भारत के प्रधानमंत्री बन चुके हैं चौधरी चरण सिंह, ठीक है, ये बने थे, ठीक है, चौधरी चरण। तो उन्होंने कहीं न कहीं जैसे ग्राम्य दल बनाया, इन इन लोगों ने कहीं न कहीं कांग्रेस में क्या हुआ, अंदर या भीतरी खाने में कहीं न कहीं कई प्रकार का कहीं न कहीं अंदर द्वंद्वता चल रही थी और कई प्रकार के ऐसे कांग्रेसी नेता थे जो कांग्रेस में रहते हुए अपना एक स्वतंत्र आधार बना आधार बनाने में कहीं न कहीं लगे। यानी कांग्रेस के ऐसे बहुत सारे लीडर थे या नेता थे जो अपना स्वतंत्र आधार बनाने में लगे हुए थे या कहीं न कहीं स्वतंत्र आधार उन्होंने बना और कांग्रेस पार्टी को उन्होंने कड़ी चुनौती पेश की। क्या किया उन्होंने? कांग्रेस पार्टी को कड़ी चुनौती पेश की, ठीक है। और इस प्रतिमान को अभिव्यक्ति उन्नीस सौ सड़सठ में हुए आम चुनाव में अनेक राज्यों में कांग्रेस की कहीं कहीं कांग्रेस में कह सकते हैं कांग्रेस के भीतर खाने में कांग्रेस के नेताओं में कई प्रकार के मतभेद बने रहे और कांग्रेस के लीडरों ने कांग्रेस के लीडरों ने कह सकते हैं कि कई प्रकार के उनके मतभेद थे और आपस में उनमें कहीं कहीं तालमेल नहीं था और तालमेल के अभाव के बिना ही, ठीक है, तालमेल के अभाव के बिना ही कहीं कहीं देखो क्या हुआ कि देखो ध्यान सुनना, शुरू में शुरू में क्या रहा कि कांग्रेस देश आज़ाद हुआ, हर हर राज्यों में कांग्रेस जीत करके आई, हर राज्यों में कांग्रेस जीत करके आई और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, कांग्रेस पार्टी में नेताओं में अंदर ही मतभेद रहे और कई प्रकार के नेता ऐसे रहे जिन्होंने अपना स्वतंत्र आधार बनाया और भीतर ही भीतर उन्होंने कांग्रेस पार्टी को कमज़ोर करने का काम किया। कई सारे नेताओं ने कांग्रेस को अंदर से कमजोर किया। परिणाम ये निकला कि 67 के 1967 के लोकसभा के चुनाव में लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस पार्टी को कह सकते हैं कि किस कम सीटें मिली और कहीं कहीं सिक्स आम के चुनाव में कांग्रेस का कहीं कहीं क्या कहते हैं, हाँ कहीं कहीं आ, कम सीटें मिली और कह सकते हैं कि 69 में क्या होता है कि एक प्रकार के गठबंधन के रूप में कहीं कहीं सरकार बनती है और कहीं कह सकते हैं कि कांग्रेस के नेताओं के अंदर खाने में आंतरिक कलह के कारण ही कहीं कहीं कई सारे राज्यों में कह सकते हैं 67 के बाद क्या होता है, कांग्रेस की कई सारे राज्यों में हार का सामना करना पड़ा और कई सारे राज्यों में अन्य पार्टियों की कहीं कहीं सरकार बनी। ये तो कहीं कहीं क्या था, 50 और 60 के दशक में राजनीति में कौन कौन से मुद्दे हावी रहे। मैं थोड़ा सा थोड़ा मुद्दे बता देता हूँ। एक भूमि सुधार बहुत ज़्यादा हावी रहा 50 और 60 के दशक में जो हावी रहा भूमि सुधार रहा, सामुदायिक विकास कहीं कहीं चला हुआ और कह सकते हैं कि एक दूसरा क्या रहा, जैसे नागालैंड में, मिजोरम में और जम्मू कश्मीर में एक प्रकार के कह सकते हैं कि आंदोलन रहे। उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में कहीं कहीं समाजवादी और कहीं कहीं वामपंथियों ने अपनी एक प्रकार की पैठ बनाई और बंग पंजाब में एक प्रकार से अकाली दल के कहीं कहीं मजबूती मिल रही थी, मजबूती मिली। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और जनसंघ ने कहीं कहीं कह सकते हैं कि वहाँ पर क्या रहा, गौरक्षा आंदोलन, हिंदी के प्रसार करने के लिए कहीं कहीं राष्ट्रीय आरएसएस ने कई प्रकार के प्रयास किए और दक्षिण भारत पर या तमिलनाडु में कहीं कहीं हिंदी थोपने का आरोप लगा और तमिलनाडु में हिंदी के खिलाफ एक प्रकार का कहीं कहीं आंदोलन खड़ा उठता है। कांग्रेस आधिपत्य वाले जो राजस्थान और गुजरात के जो प्रदेश थे उन प्रदेशों में कहीं कहीं कांग्रेस को भी कहीं कहीं शिकस्त का सामना करना पड़ा और कह सकते हैं कि 1950 के दशक को सर्वाधिक खतरनाक दशक बोला जाना। राज्य की राज्य की राजनीति में कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी अपने समय में पीक पर जाने के कारण कहीं कहीं कांग्रेस में ऐसे बहुत सारे लीडर थे जो कहीं कहीं अपना स्वतंत्र आधार तलाश रहे थे। उन्होंने कांग्रेस में रहते हुए अपना स्वतंत्र आधार को कहीं कहीं उन्होंने मजबूत करने का काम किया। इसके फलस्वरूप 67 के लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस पार्टी को कहीं कहीं कम सीटें प्राप्त हुई और कई सारे राज्यों में, कई सारे राज्यों के प्रांतीय चुनाव कह सकते हैं राज्यों के चुनाव में कांग्रेस पार्टी को हार का सामना करना पड़ा और कांग्रेस पार्टी को कहीं कहीं कई सारे राज्यों में उसकी सरकार गई और सिक्सटी, सिक्सटी नाइन में कहीं कहीं उसको गठबंधन के साथ कहीं कहीं उसको सरकार चलानी पड़ी। तो ये 50 और 60 के दशक में राजनीति रही। अब हम देखेंगे 70 के दशक में क्षेत्रीय उद्भव कैसे हुआ। अगला क्वेश्चन क्या है, उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी के दशक सेंचुरी में क्षेत्रीय शक्तियाँ, क्षेत्रीय शक्तियों का उदय कैसे हुआ, ठीक है। तो क्षेत्रीय शक्तियाँ ध्यान सुना, जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात, यानी नेहरूवादी जब नेहरूवादी जो मोमेंट था या नेहरूवादी जो युग था उसके समाप्त होने के बाद क्या होगा, अब धीरे धीरे क्षेत्रीय शक्तियाँ, जो हमारी क्षेत्रीय शक्तियाँ हैं उन क्षेत्रीय शक्तियों का उदय होगा। अब यहाँ पर धर्म आधारित, जाति आधारित, कहीं कहीं इस प्रकार की राजनीति बहुत ज़्यादा, धर्म जाति इस प्रकार की कई सारी पार्टियाँ बनेगी और कई सारी पार्टियों का कहीं कहीं देश में गठन होगा और कहीं कहीं अब क्षेत्रीय शक्तियों का उदय होगा और कहीं कहीं कांग्रेस जो होगी वो कहीं कहीं पूरी तरह से धीरे धीरे क्या होगी, कमज़ोर होती चली जाएगी और राज्यों में कई, कई राज्यों में क्या होगा कि वहाँ पर क्षेत्रीय पार्टियों की सरकार बनेगी। ध्यान सुनिएगा, जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात 1.3 है, ठीक है। जवाहर नेहरू, जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात राज्य की राजनीति में प्रतिमानों में परिवर्तन हुए। 60 और 70 के दशक में देखे गए, जिसके कारण कांग्रेस प्रणाली का पतन हुआ और इंदिरा गांधी का उदय। यानी धीरे धीरे कहा कांग्रेस में नेहरूवादी का नेहरू का कहीं कहीं पतन या नेहरू की मृत्यु, क्योंकि नेहरू चले गए, अब धीरे धीरे क्या होता कि इंदिरा गांधी का उदय होता। उन्होंने कांग्रेस व शासन संस्थानों में के व्यक्तिगत बना दिया। यानी इंदिरा गांधी ने, देखो इंदिरा गांधी ने क्या किया, जब पंडित नेहरू थे कांग्रेस को एक प्रकार सा अम्ब्रेला, अम्ब्रेला का मतलब था उन्होंने सभी नेताओं को साथ रखने का काम किया।
पंडित नेहरू जब देश आज़ाद होता और कहीं कहीं पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री बने, उन्होंने कहीं न कहीं सभी को एक साथ रखने का काम किया, सभी नेताओं को उन्होंने कहीं न कहीं एक साथ और कहीं न कहीं उन्होंने एकजुट रखने का काम किया। लेकिन जब इंदिरा गांधी आए तो उन्होंने कह सकते व्यक्तिगत बनाई, यानी कहीं न कहीं उन्होंने पूरी पार्टी को व्यक्तिगत पार्टी, यानी जो कांग्रेस थी सबकी पार्टी बनी थी, अब धीरे धीरे वो क्या मात्र इंदिरा गांधी, जैसे आज भी बहुत सारी पार्टियां, जैसे कुछ पार्टियां ऐसी कुछ व्यक्ति के नाम से हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर समाजवादी पार्टी का अगर जिक्र है अखिलेश यादव हो तो समाजवादी पार्टी में कोई बचेगा नहीं। कई सारी ऐसे पार्टियां हैं। बिहार में लालू, अगर ला, लालू का परिवार आरजेडी से निकल जाए तो आर, आरजेडी में कुछ बचेगा नहीं। ऐसी कई सारी, यानी इंदिरा गांधी, ध्यान सुना, इंदिरा गांधी ने क्या किया, कांग्रेस को पूरा व्यक्तिगत बना दिया, यानी कहीं ना कहीं कांग्रेस पीछे रह गई, इंदिरा आगे आगे चली है, यानी कहीं ना कहीं उनके नाम से कांग्रेस पार्टी और पूरी तरह से कहीं ना कहीं उन्होंने सत्तर के दशक में कांग्रेस व्यक्तिगत कहीं कहीं बनी। साठ, साठ के दशक और सत्तर के दशक के बीच में राज्य की राजनीति में सबसे महत्वपूर्ण अभिलक्षण एक ग्रामीण धनाढ्य था जो कुलीनों का उदय, यानी कहीं कहीं कुलीनों का उदय था, धनाढ्य लोगों का उदय हुआ, खासकर उन क्षेत्रों में जहां पर हरित क्रांति देखी गई। उत्तर प्रदेश, ध्यान सुना, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश जैसे कई सारे राज्यों में, जैसे पंजाब में जाट, पूर्वी उत्तर प्रदेश में यादव और कुर्मी, आंध्र प्रदेश में रेड्डी और कन्नम और कर्नाटक में लिंगायत। कृषक कारवाड़ी ने विशेषकर ध्यान आकृष्ट करते हुए चौधरी चरण सिंह ने भारतीय क्रांति दल का गठन किया। यानी कह सकते हैं कि सत्तर के दशक में, ध्यान सुना, सत्तर के दशक में हुआ कि भारतीय क्रांति दल का गठन हुआ चौधरी चरण सिंह, और कहीं ना कहीं किसान आधारित राजनीति हुई। कह सकते हैं कि जब इस देश में हरित क्रांति होती है और कहीं कहीं धीरे धीरे का है कि सत्तर के दशक में किसान आधारित राज, क्योंकि उस टाइम पर चौधरी चरण सिंह है और कह सकते हैं कि देवी लाल भी आगे चल करके आएंगे, यानी कहीं कहीं किसान आधारित राजनीति रही। यानी कृषक प्रणाली को विशेषकर किस, किसानों को ध्यान में रख करके चौधरी चरण सिंह ने भारतीय क्रांति दल का गठन किया। उन्होंने दो दशक यानी 67 से लेकर के 87 तक उत्तर भारत में राज्य की राजनीति में एक सशक्त वर्ग का नेतृत्व किया और मंच, यानी कहीं कहीं किसानों का नेतृत्व किया और कहीं कहीं किसानों को उन्होंने मंच प्रदान किए। इस अवधि में बिहार व हरियाणा में राज्य स्तरीय नेताओं के साथ लेकर के उत्तर भारत में कहीं कहीं छाए रहे, यानी चौधरी चरण सिंह कहीं कहीं उन्होंने एक प्रकार से कह सकते हैं कांग्रेस क्या बने रहे, वो किसानों के नेता बने रहे। उत्तर प्रदेश के नक्शे कदम पर कृषि वर्गों के बीच प्रबल सामाजिक आधारों को लेकर के बड़ी बड़ी संख्या में राज्यों में कहीं कहीं देखोगे सशक्त क्षेत्रीय नेताओं का उद्भव, यानी कहीं कहीं अब धीरे धीरे क्या होता है कि राज्यों में धीरे धीरे सशक्त क्षेत्रीय नेताओं का कहीं कहीं आगमन उद्भव, यानी धीरे धीरे क्या हो रहा था, अब क्षेत्रीय जो हमारे क्षेत्रों यानी जो हमारे क्षेत्र है उनमें क्या हो रहा था, क्षेत्रीय नेताओं का उदय हो रहा था।
इन नेताओं व पार्टियों ने क्षेत्रीय मुद्दों पर ध्यान आकृष्ट, यानी कहीं कहीं जो क्षेत्रीय नेता हो रहे थे ये क्षेत्रीय मुद्दे लेकर के बहुत ज़्यादा रहते। केंद्र और राज्य के संबंधों को सुधारे जाने की मांग की गई। राज्यपाल जो कि प्रभावी दल तथा या कांग्रेस के प्रति अनुकूल माना जाता था की भूमिका पर संदेह किया जाने लगा और केंद्र राज्य में संबंधों में परिवर्तन की मांग उठी। यानी क्या कह सकते हैं कि इन इस समय पर क्या रहा, देखो केंद्र में कांग्रेस की सरकारें रही और राज्य में कहीं कहीं अन्य सरकारें, तो कहीं कहीं केंद्र और राज्य की सरकारों में जो एक प्रकार से तालमेल नहीं था, उस तालमेल को लेकर के कहीं कहीं एक प्रकार से मांग उठी कि केंद्र और राज्य की सरकारों में कहीं कहीं तालमेल होना चाहिए। और कहीं कहीं कह सकते हैं कि राज्यपाल जो था एक संदेह की स्थिति में जो रहता था उसको कहीं कहीं प्रतिकूल प्रतिकूल माना जाता था कि वो कहीं कहीं रूलिंग पार्टी का कहीं कहीं यानी जिसकी केंद्र में सरकार है उस वही केंद्र सरकार जो होती है वही राज्यपाल को नियुक्त करती थी और राज्यपाल कहीं कहीं केंद्र सरकार के अनुकूल काम कर रहा तो कहीं कहीं उसके परिवर्तन की मांग उठी, यानी राज्यपाल की भूमिका पर भी कहीं कहीं अब धीरे धीरे संदेह किया जाने लगा। यानी केंद्र, गुड इवनिंग जी, केंद्र और राज्यों में परिवर्तन की मांग रही या घटनाक्रम आने या घटनाक्रम आने वाले वर्षों में कहीं के राज्य की राजनीति में कहीं कहीं बहुत ही ज़्यादा निर्णायक सिद्ध हुए।
Good evening sir.
यानी कह सकते हैं कि धीरे धीरे राज्यों में से कांग्रेस की सरकारें हटी, जैसे कांग्रेस की सरकारें हटी और कहीं कहीं अन्य पार्टियों की सरकारें बनी, तो कहीं कहीं अन्य पार्टियों के जब राज्यों या कह सकते हैं केंद्र में केंद्र में सॉरी राज्यों में जब अन्य पार्टियों की सरकारें बनी तो कहीं कहीं केंद्र में कांग्रेस थी, तो कहीं कहीं उनमें तालमेल लेकर के कहीं कहीं बहुत प्रकार की मांग उठी, क्योंकि केंद्र में कहीं कहीं कांग्रेस थी और राज्य में किसी और पार्टी की सरकार थी, तो कहीं कहीं राज्यपाल की भूमिका पर लोगों ने संदेह किया, क्योंकि कई प्रकार कई बार क्या राज्य राज्यपाल कहीं कहीं केंद्र के इशारों पर कहीं कहीं काम करते हुए पाए जाते थे। क्षेत्रीय नेताओं व राजनीतिक दलों के बीच समन्वय प्रतिक्रिया धारणा कर, यानी कहीं कहीं क्षेत्रीय नेताओं व राज राजनीतिक दलों के बीच समन्वय की भावना बनाने का काम किया गया। इनमें कुछ नेताओं ने राष्ट्रीय स्तर पर नेताओं को हताहत प्रदान किया, यानी कहीं कहीं जो क्षेत्रीय नेता ऐसे थे, कुछ ऐसे नेता रहे जो क्षेत्रीय स्तर पर कई प्रकार के राष्ट्रीय नेताओं को कहीं कहीं उन्होंने मात देने का काम किया। इन नेताओं ने अपनी क्षेत्रीय शक्तियाँ, राज्य की शक्तियाँ राष्ट्रीय राजनीति में योगदान प्रदान करने के बावजूद से निष्कासित क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का नेतृत्व, यानी ऐसे बहुत सारे लीडर थे जिन्होंने अपना स्वतंत्र आधार बनाया और कहीं कहीं उन्होंने कहीं कहीं जो राष्ट्रीय दलों के नेता थे वो निकल निकल के उन्होंने क्षेत्रीय दलों का कहीं कहीं गठन किया। जनता पार्टी के नेतृत्व वाली, ध्यान सुना, जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकारों ने केंद्र और राज्यों में दोनों में कुछ कदम उठाए जिसमें राज्य की राजनीति में गूंज दी। मंडल आयोग की नियुक्ति बिहार और उत्तर प्रदेश में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण लागू किए जाने में नए रुझान। ये मैंने आपको जब मंडल आपने बोला मंडल और कमंडल मैंने दो वर्ग, यानी मंडल आदि जब क्या होता है उत्तर प्रदेश और बिहार में पिछड़ा वर्ग, जो पिछड़ों को जो आंदोलन में आप ओबीसी जो, जो ओबीसी वर्ग को जो आंदोलन जो मिला हुआ है, जो ओबीसी को आरक्षण मिलता है, वो क्या होता है एक इस देश में प्रधानमंत्री थे बीपी सिंह, विश्वनाथ प्रताप सिंह, वो कहीं न कहीं मंडल आयोग बना था और कहीं कहीं उसने अपनी रिपोर्ट दी थी कि ओबीसी यानी जो जातियां उनको भी आरक्षण मिलना चाहिए, तो कहीं कहीं उन्होंने आरक्षण दिया था। और कहीं कहीं जब ओबीसी का आरक्षण हुआ था, आप कभी भी नेट पर सर्च कर लेना मंडल आयोग, मंडल आयोग जब सर्च करोगे कि जब मंडल आयोग की रिपोर्टें लागू होती हैं और ओबीसी को आरक्षण दिया और पूरा देश जल उठता है, उत्तर से लेकर के दक्षिण तक इस देश में बहुत प्रकार के हिंसक आंदोलन होते। आप इन रिपोर्टों को अगर जाकर आंदोलन के, क्योंकि कहीं न कहीं जिन लोगों को आरक्षण मिला अन्य लोगों का आरक्षण कट रहा था, इसलिए उन्होंने कई प्रकार के हिंसक आंदोलन होते हैं, यानी मंडल आयोग की। और कहीं कहीं मंडल आयोग की नियुक्ति के बाद बिहार और उत्तर प्रदेश में पिछड़े वर्गों के लिए कहीं कहीं आरक्षण लागू किए जाने के नए रुझान पैदा हुए और राज्य की राजनीति में साथ साथ कहीं कहीं राष्ट्रीय राजनीति के लिए भी महत्वपूर्ण रहे। राज्य की राज्य की राजनीति में राजनीतिक दलों ने न सिर्फ इंदिरा गांधी के प्रति वाली कांग्रेस का नेतृत्व किया बल्कि संगठन को चुनौती दी। यानी कहीं कहीं राजनीति जो इंदिरा गांधी की कांग्रेस के उसको कहीं कहीं अन्य सारी पार्टी कहीं कहीं चुनौती मिल रही थी, बल्कि केंद्र राज्य के संबंधों में राज्य के लिए एक अधिक नियुक्ति स्थिति कहीं कहीं प्रदान करने का प्रयास किया था। साठ के दशक में देखोगे तो अस्सी के दशक में देखें तो कहीं कहीं केंद्र और राज्यों के संबंधों में सुधारने के लिए विपक्षी नेताओं ने बैठकें की, जनसामान्य आयोग की नियुक्ति की गई। पश्चिम बंगाल में वाम मोर्चा का संकल्प था कि नाइनटीन एट्टी थ्री में सहकारी आयोग की नियुक्ति हो। आदि क्षेत्रीय राजनीतिक ताकतों के बढ़ते महत्व का सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण रहा कि सत्तर के दशक में कांग्रेस के नेतृत्व में इंदिरा गांधी को जेपी आंदोलन व गुजरात आंदोलन की यानी जब इस देश में जेपी आंदोलन, जेपी आंदोलन का, जेपी का मतलब है जयप्रकाश, और जयप्रकाश का सत्तर के दशक में ही आंदोलन हुआ। जयप्रकाश यानी उस हम इमरजेंसी के दौर को कहीं कहीं पढ़ने जा रहे हैं। इमरजेंसी यानी क्या होता कि जेपी का आंदोलन क्या एक प्रकार से छात्र आंदोलन होता और उस छात्र आंदोलन से कहीं कहीं जेपी जुड़ते हैं और पूरे देश में क्या होता है एक प्रकार का आंदोलन खड़ा उठता। और जेपी का आंदोलन जब होता है कि कहीं कहीं उन्होंने एक बड़ी रैली बुलाई थी और दिल्ली में बताया जाता उस टाइम लगभग दस, दस लाख लोग उस रैली में कहीं कहीं शामिल होते, जेपी का आंदोलन था। और उस आंदोलन यानी उस रैली की बात कहीं कहीं इंदिरा गांधी ने क्या किया था कि छब्बीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर के क्या उन्होंने इमरजेंसी यानी आपातकाल लागू कर दिया था। यानी सत, उसी हम सत्तर की दशक की राजनीति को थोड़ा सा डिस्क्राइब मैं आपको बताता हूँ। क्या होता है कि कहीं कहीं कि आ, क्या कि कहीं कहीं जेपी का आंदोलन या गुजरात आंदोलन की जो क्षेत्रीय ताकतों और जेपी आंदोलन तथा इंदिरा गांधी के विरुद्ध इलाहाबाद ने उच्चतम न्यायालय ने निर्णयपूर्ण चुनौती पेश की, झेल पाने वाले असक्षम में महीनों में, यानी उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ सतहत्तर तक, यानी सेवेंटी फाइव से लेकर सेवेंटी सेवन तक इस देश पर यानी दो साल तक क्या रही इमरजेंसी यानी आपातकालीन यानी यहाँ पर लागू करने का काम किया। क्योंकि क्या होता है ध्यान सुना, इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है, इलाहाबाद हाई कोर्ट ये मानता है कि इंदिरा गांधी ने अपनी चुनाव जीतने के लिए, ध्यान सुना, इंदिरा गांधी ने अपना चुनाव जीतने के लिए उन्होंने क्या किया है कि सरकारी महकमे का यूज किया है। सरकारी महकमा उन्होंने क्या यूज किया था, ध्यान सुनना, मैं आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ क्या किया था। आपने सुना होगा कि जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी उन्होंने प्रचार किया था, उन्होंने क्या किया था, जो लाइट लिया जाता है ना, जो उन्होंने लाइट लिया था वो बगल बिजली का खंभा लगा था, सरकारी खंभा था, वहाँ से लाइट ले लिया गया था, इसको मुद्दा बना करके बनाया गया था। और इलाह सुप्रीम कोर्ट जो इलाहाबाद हाई कोर्ट था उन्होंने उनका निर्वाचन रद्द कर दिया था। ठीक है, इलाहाबाद यानी जो हाई कोर्ट था, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या कर दिया था, उनके निर्वाचन को रद्द कर दिया। 77 में उनको, सॉरी 75 में, यानी 25 जून को फैसला सुनाता है और 25 जून को जेपी आंदोलन का एक, जेपी ने एक बड़ा मूवमेंट किया था, बड़ी रैली होती है और कहीं कहीं उसी के अगले दिन यानी 25 जून को, 26 जून को इस देश में कहीं कहीं 1975 को इमरजेंसी लागू कर दी जाती है। तो कहीं कहीं एक इलाहाबाद हाई कोर्ट का
रात में होती है सर वो तो दिन में थोड़ी होती है।
क्या जी,
पर रात एक बजे इमरजेंसी लागू होती है।
ठीक है, तो मैं वही बता रहा हूँ ना। तो उन्होंने क्या किया था, इमरजेंसी लागू। इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला ही माना जाता है क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले ने क्या कहा था कि आपका निर्वाचन रद्द कर दिया जाता है। ठीक है, तो इलाहाबाद का जो इनका निर्वाचन था उसको पूरी तरीके से क्या कर दिया था, हाई कोर्ट ने क्या कर दिया, उसको खारिज कर दिया था। बल्कि हाई कोर्ट ने बोला था कि आप प्रधानमंत्री बनी रह सकती हैं। आपको पता होगा ना कि अगर कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री बना हुआ तो छः महीने तक बना, यानी वो प्रधानमंत्री बनी रह सकती थी। रीजन ये था कि उस टाइम पर जेपी का एक मूवमेंट चला था और कहीं ना कहीं जेपी का मूवमेंट तो इतना ज़्यादा था और कहीं कहीं एक प्रकार से कह सकते हो कि इंदिरा गांधी के खिलाफ एक प्रकार से लहर बनी हुई थी। ठीक है, इंदिरा गांधी का एक, बोलिए,
आंदोलन और जो छात्र आंदोलन था बिहार वो वाला, वो वाला ना।
हाँ हाँ छात्र आंदोलन पूरा था। ठीक है, वो कहीं कहीं जो पूरा बिहार का छात्र आंदोलन वो कहीं कहीं आप सुनोगे जब देखोगे वो कहीं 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 खाने से शुरू हुआ था, क्योंकि खाने का जो सरकारी कॉलेजों में खाना कैंटीन में मिलता था उसको थोड़ा सा पैसे बढ़ गए थे, उसको कहीं कहीं लेकर, और ये जो आंदोलन शुरू में शुरू हुआ था बिहार में, तो बाद में ये गुजरात से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, गुजरात में क्या हो गया था कि खाने का जो कॉलेज में जो कैंटीन होती है उसका पैसे बढ़ा दिए गए थे, वो बढ़ा दिए, उसको लेकर के आंदोलन होता है और कहीं कहीं बाद में बिहार में पहुँचता है। और जेपी, आपने देखा कि जो छात्र आंदोलन होते हैं वो बड़ी जल्दी फैलते हैं। ठीक है, तो उस टाइम भी छात्र आंदोलन होता और कहीं कहीं बिहार तक उठता और उसमें बाद में जाकर के इस आंदोलन से जेपी जुड़ते हैं और कहीं ना कहीं एक बड़ा आंदोलन या बड़ा मूवमेंट बनता है और इंदिरा गांधी के खिलाफ कह सकते हैं एक प्रकार की लहर बनती है।
बाद में नेता बनाया गया था।
और कहीं ना कहीं उस टाइम पर इलाहाबाद का फैसला आ जाता है, इलाहाबाद के हाई कोर्ट का फैसला था और उस चक्कर में कहीं आनन फानन में इंदिरा गांधी क्या करती हैं कि कहीं ना कहीं इमरजेंसी लगा देती आपातकाल के पश्चात।
रात में इमरजेंसी लगा देती है।
ठीक है, आपातकाल के पश्चात युग में चौधरी चरण सिंह जैसे क्षेत्रीय नेताओं का राष्ट्रीय राजनीति की ओर कहीं ना कहीं उन्मुख होते हैं। साथ ही बिहार में बिहार में कर्पूरी ठाकुर, हरियाणा में देवीलाल, उत्तर प्रदेश में अनेक, दक्षिण भारत में राम नरेश यादव, फिर मुलायम सिंह यादव जैसे उत्तर स्तर के नेतागण केंद्र की राजनीति में अपने कार्यक्रमों में दस्तक देने लग जाते। यानी कहीं कहीं धीरे ध्यान सुना कि कहीं कहीं राज्य की राजनीति में कहीं कहीं जैसे एक प्रकार से कि इमरजेंसी हटने के बाद, ध्यान सुना, इमरजेंसी हटने के बाद क्या होता है, इमरजेंसी हटने के बाद क्षेत्रीय राज्यों में यानी कहीं कहीं बिहार में आपने सुना, नाम सुना होगा कर्पूरी ठाकुर जो बिहार के दो बार चीफ मिनिस्टर बने। यानी राज्य की राजनीति में धीरे धीरे करा कि राज्यों में अब कहीं कहीं क्षेत्रीय नेताओं का कहीं कहीं उभार होने लगा। बिहार में जैसे कर्पूरी ठाकुर एक बड़ा नाम है बिहार में चीफ मिनिस्टरों में से कहीं कर्पूरी ठाकुर का, जैसे हरियाणा में देवीलाल एक प्रकार से कह सकते हैं किसान आंदोलन कहीं किसान किसान नेता माने जाते हैं।
मुलायम।
उसी प्रकार से चौधरी चरण सिंह जैसे उन्होंने क्षेत्रीय राजनीति में एक प्रकार का काम किया उत्तर प्रदेश में, और जैसे राम नरेश यादव उत्तर प्रदेश में, और कहीं कहीं मुलायम सिंह यादव और कई प्रकार के क्षेत्रीय नेता कहीं कहीं उभर करके सामने आते हैं और कहीं कहीं अपने कार्यों को द्वारा कहीं कहीं ये कहीं कहीं क्षेत्रीय राजनीति में कहीं कहीं एक बड़ा नाम उभर के सामने आता और एक प्रकार से कहीं कहीं ये लोग अपनी दस्तक देने लग जाते हैं। और इन्होंने अपनी कई पर, इन्होंने क्या किया था, सभी ने अपनी पार्टियों का गठन किया था और अपनी पार्टियों के गठन के द्वारा कहीं कहीं ये अब कांग्रेस पार्टी को कड़ी से कड़ी चुनौती पेश कर रहे थे। ठीक है।